अस्सलाम वालेकुम उम्मीद है आप सब सही सलामत है। आज मैं आपके साथ एक Bengali pitha recipe शेयर करने जा रही हूँ और इस पीठा को हम patisapta pitha कहते हैं। तो ये पीठा मैंने थोड़ा सा अलग तरीके से बनाया है। तो अभी संतरे का मौसम है, ऑरेंज का मौसम, तो मैंने इसे संतरे से बनाया है। इसमें जो ऑरेंज फ्लेवर मिलेंगे आपको और खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है ये। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे दो कप नारियल लिया है। ये फ्रेश नारियल है, सूखा नारियल बिल्कुल नहीं है, आपको फ्रेश नारियल ही लेना है। तो ग्रेट करने के बाद हम इसमें एक मिक्सर जार में डाल रहे हैं क्योंकि ये थोड़ा दरदरा है, हम इसे महीन पेस्ट करेंगे। तो पेस्ट करने के लिए हमें मिक्सर जार पर लेना है। और चार टेबल स्पून में चीनी डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के हिसाब से चीनी डालें, कितना मीठा खाना पसंद करते हैं आप। और हाफ कप मैं दूध डाल रही हूँ क्योंकि हमें इसे पेस्ट करना है। तो अभी इसे हम पेस्ट करेंगे ब्लेंड करके। तो अब देख रहे हैं मैंने पेस्ट कर लिया है, इसी तरह हमें पेस्ट कर लेना है। तो अभी हम एक संतरा लिया है और इस संतरे का जो ऊपर का छिलका है हमें इसे ग्रेट कर लेना है, यानी orange zest तैयार कर लेना है। तो ख्याल रहे जो अंदर का जो सफ़ेद हिस्सा है वो ना निकले, वो करबी होती है। तो इसी तरह जेस्ट तैयार कर लेना है। और अभी हम जो ये संतरा है इसका जूस निकाल लेंगे। हम जूस का भी इस्तेमाल करेंगे। तो इसे काट के जूस निकाल लेंगे। रेसिपी बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही फ्लेवरफुल है। आपको इसमें संतरे का फ्लेवर मिलेंगे, तब इसे ज़रूर ट्राई करें। तो ये जो अभी जूस निकला है इसमें हम दो टीस्पून cornflour डालेंगे। और ख्याल रखें जूस में बीज ना आए संतरे का। अगर बीज आएंगे तो करवी लगेंगे, तो बीज हटा देंगे अगर आ जाए। तो यहाँ पे मैंने एक सॉसपेन पर जो नारियल नारियल मैंने पेस्ट कर लिया था वो नारियल डाल दिया है। और अब हाफ कप मैंने वहाँ पे दूध डाल दिया है। और अभी orange zest डाल रही हूँ। तो इसे बॉयल आने तक हमें कुक करना है। जब तक बॉयल ना आ जाए तब तक हमें मीडियम फ्लेम पर इसे चलाते रहना है। तो अभी देख रहे हैं इसमें बॉयल आ गया है। तो बॉयल आने के बाद हम जो orange juice के साथ जो cornflour मिक्स किया था वो मिक्सर हम डाल रहे हैं इसमें।
तो इससे जो जो नारियल है बहुत ही क्रीमी बनेगी। तो हमें क्रीमी टेक्सचर लाने के लिए मैंने थोड़ा सा cornflour मिक्स किया है। तो इसे गाढ़ा होने तक पकाना है। तो अब देख रहे हैं अभी गाढ़ा हो चुकी है। तो ये भी तैयार है, फीलिंग बिल्कुल तैयार है। हमें patisapta pitha के लिए फीलिंग बनाना है इसी तरह। अभी हम batter तैयार करेंगे। इसके लिए एक कप rice flour लिया है, हाफ कप मैदा लिया है, एक चुटकी नमक ले रही हूँ टेस्ट के हिसाब से। अभी पानी डाल के हमें एक batter तैयार करना है, पतला सा batter. आप चाहे तो इसमें एक अंडे भी डाल सकते हैं। अंडे डालने से इसका टेस्ट और बढ़ेगी। तो मैं बिना अंडे का बना रही हूँ। तो अभी जो इसका जो कंसिस्टेंसी है मैं आपको दिखा रही हूँ, इसी तरह कंसिस्टेंसी पतला सा बनाना है। तो इसमें से हम एक हाफ हाफ कप मैं अलग कर रही हूँ, एक अलग बर्तन पर यानी कटोरी पे। तो यहाँ पे मैं half teaspoon orange food colour डाल रही हूँ। तो ये तैयार है। तो अब हम इसे एक जलेबी बॉटल पर डालेंगे। तो आपके पास अगर जलेबी बॉटल नहीं है तो कोई भी पानी का जो प्लास्टिक बोतल है उसका जो ढक्कन है उसको होल कर ले, फिर उसके बाद इसमें डालें। आप आराम से उसे इस्तेमाल कर सकते हैं उसी तरह। तो ये भी तैयार है। तो अभी हम पीठा तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने पैन पे थोड़ा सा तेल डाल दिया है, इसे ग्रीस कर लेना है। अभी हम जो orange colour batter तैयार किया था वो इस तरह डालेंगे। बहुत ही आसान है। और इसके ऊपर हम अभी जो वाइट वाला बटर batter तैयार किया था वो एक चम्मच डाल रहे हैं और उसे फैला लेना है इसी तरह, बिल्कुल डोसा की तरह। तो इसे हमें पकने देंगे। पकने के बाद देखिए अलग हो जाएंगे पैन से। तो अभी हमें इसमें जो फीलिंग तैयार किया था नारियल का और संतरे का वो हमें डालना है, इसी तरह लंबा लंबाई में डालना है। और अभी हमें इसे फोल्ड करना है। आप देख रहे हैं बहुत ही आसान है, बहुत ही टेस्टी बनते हैं, बहुत ही फ्लेवरफुल बनते हैं ये। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। इसी तरह सारे पीठा बनाना है। तो ये orange patisapta pitha बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। अब इसे गर्मा गर्म या ठंडा होने के बाद भी आप इसे परोस सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनती है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अभी संतरे का सीज़न है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये orange patisapta pitha recipe पसंद आएगी। तो फिर एक नई रेसिपी के साथ हाजिर होंगे। तब तक आप खुश रहे, स्वस्थ रहे। अल्लाह हाफिज़।